क्या अविवाहित जो कपल्स होते हैं, unmarried couples होते हैं, उनका किसी होटल में कमरा बुक करना अवैध है, गैर कानूनी है? इस वीडियो में ज़रा बात करेंगे। और अगर होटल इंडस्ट्री से संबंधित कोई अगर आपको मना करता है होटल में कमरा देने से, या वहाँ पे पुलिस आ धमकती है और परेशान करती है आपको, तो क्या करेंगे? इसके बारे में ज़रा समझते हैं और जानते हैं कि आखिर भारत का कानून क्या कहता है इस बारे में। आपने शुरुआत अशोक पांडे के साथ में की है। जी हाँ, नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऑनलाइन Legal Advice आपका अपना चैनल है जहां पर कानून की जो जानकारी है वो आप तक मिलती है, आपको पहुंचती रहती है। चलिए बात करते हैं। भारत के कानून में किसी भी तरीके से ये गैर कानूनी नहीं है कि अगर unmarried couple होटल में कमरा बुक करें, बेशक वो कर सकते हैं, क्योंकि इस बात की जो गारंटी है वो हमारे भारत के संविधान ने ही दी हुई है। कहाँ पर? आर्टिकल 19, 20 और 21 में, जहाँ पर जैसे कोई भी चाहे वैसे रह सकता है और इसके साथ आपकी स्वतंत्रता भी है। कौन-कौन से आपके पास खुद के अधिकार होते बीइंग अ कपल, मैंने आपको बताया था इस पहले वीडियो में, जहां पर लिव इन रिलेशनशिप में रहने का अधिकार, घूमने फिरने का अधिकार, पार्क में जाने वाने का अधिकार, कोई अगर बेवजह परेशान करे उसकी शिकायत करने का अधिकार, इसके अलावा भी काफ़ी सारे अधिकारों के बारे में बताया था। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम ज़रा बात कर रहे हैं कि होटल का कमरा बुक करना आखिर कहाँ से गैरकानूनी हो गया। तो भारत में कोई भी ऐसा एक भी कानून नहीं है, कोई एक भी धारा नहीं है जो कि इस प्रकार के कृत्य को रोक सके, इस प्रकार के काम को रोक सके या रिस्ट्रिक्शन लगा सके। केवल और केवल आपको एक शब्द ध्यान में रखना है, वो है ऑब्सेनिटी। अगर ऑब्सेनिटी यानी वल्गर, अभद्रता आती है तो वो 294 आईपीसी के दायरे में आ जाता है, 3 महीने की सजा है और फाइन भी आपको देना पड़ सकता है। ऑब्सेनिटी मतलब आपका आचरण ऐसा है जो कि काफ़ी वल्गर है, आप समझ रहे हैं, तो वो छोड़ अगर दिया जाए तो उसके अलावा कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको रिस्ट्रेन कर सके। बीइंग अ कपल, अगर आपने शादी नहीं भी की हुई है तो भी, अगर being a girlfriend boyfriend relationship में आप हैं तो भी ऐसा कर सकते हैं। अब जब कभी आप कमरा लेने के लिए जाएं, कहाँ, होटल में, या ऑनलाइन बुक करें, तो आपको पूछते हैं कि आप मैरिड हैं या unmarried हैं। unmarried है तो आपको मना कर देते हैं। तो वो ऐसा कर सकते हैं क्या? ऐसा बेशक बिल्कुल नहीं कर सकते। कोई इंडिविजुअल भी नहीं कर सकता, होटल भी नहीं कर सकता, कोई ग्रुप भी नहीं कर सकता, ऑर्गेनाइजेशन भी नहीं कर सकता, कुल मिलाकर के कोई नहीं कर सकता, until unless it not comes to obscenity. जब कभी आप होटल में जाते हैं तो होटल का जो कमरा है वो पब्लिक रूम नहीं होता है, वो आपका प्राइवेट ऑक्यूपेंसी है। आप वहाँ प्राइवेटली आप स्टे कर सकते हैं एंड गुड क्वालिटी टाइम आप स्पेंड कर सकते हैं, उसमें किसी भी तरह से कोई परेशानी नहीं है, कोई रोक टोक नहीं है। लेकिन होटल इंडस्ट्री वाले आपको देते नहीं, तो सीधी सी बात आप उन्हें कह सकते हैं कि होटल इंडस्ट्री से संबंधित कोई भी एक नियम कायदा या कानून ऐसा जहाँ पर unmarried कपल को रोका जा सके कमरा देने से होटल का, वो नहीं जवाब दे सकेंगे और एज ऑब्वियस यही आपकी बात का जवाब है। अगर आप होटल इंडस्ट्री से संबंधित हैं तो मैं आपको कानूनन तौर पर बताना चाहता हूं कि भारत के सुप्रीम कोर्ट, सर्वोच्च न्यायालय या किसी भी कानून में ऐसा कहीं पर नहीं लिखा कि आप जो unmarried couples हैं उन्हें रिस्ट्रिक्ट कर सकें, प्रोहिबिट कर सकें और कमरा देने से मना कर सकें, अगर वो प्राइवेटली अपना टाइम को गुड क्वालिटी टाइम स्पेंड करने के लिए जाना चाहते हैं, आना चाहते हैं तो भी। अब कई बार जो मॉरल डिसेंसी होती है उसके नाम पर मना कर दिया जाता है। खैर, मॉरल डिसेंसी को नापने का कोई तरीका या पैमाना नहीं, लेकिन उसके बावजूद अनैतिक कृत्य ये बिल्कुल भी नहीं है कानून की नज़र में। पब्लिक पॉलिसी उसको कह सकती है कि अनैतिक हो सकता है, बट जो लीगल पॉलिसी है, जो कानून है, कानून के नज़रिए में कहीं से वो गलत नहीं है। तो कुल मिलाकर के जो ये मुद्दा था कि आपको होटल में जाने से रोका जा सकता है कि नहीं, होटल का कमरा देने से रोका जा सकता है या नहीं, तो उसका जवाब है बेशक नहीं। आपका ये अधिकार है, फंडामेंटल आपका राइट है आर्टिकल 19, 20 और 21 भारत के संविधान के अंतर्गत, अनटिल एंड अनलेस ये ऑब्सेनिटी 294 आईपीसी के दायरे में ना हो तो। एक और महत्वपूर्ण बात, कई बार पुलिस आ धमकती है, अब क्या करेंगे आप? ये तो बिना बुलाए मेहमान की तरह है, कहीं भी पहुंच जाते हैं, जहां इनको अपना शिकार दिखता है वहीं पे खाने पीने के लिए पहुंच जाते हैं। मैं ऐसा ही समझता हूं, खासकर इस मामले में, क्योंकि पुलिस को ऐसा कहीं पर कोई अधिकार नहीं है। जब कानूनी नहीं तो इनके पास में पावर या क्षमता कहाँ से आ जाएगी कि वो किसी होटल के कमरे में किसी प्राइवेट कपल को पकड़ने के लिए चले जाएँ। अरेस्ट नहीं कर सकते। अरेस्ट करने का अधिकार कब है? जब तक कि वो जो ऑफेंस है वो सीरियस नेचर का ऑफेंस नहीं है, तो उसमें क्या सीरियस है? वो तो अपना क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे हैं, उसमें आपको क्या दिक्कत, आपको क्या परेशानी है? अगर आप जा रहे हो इट मीन्स आप ठगी करने के लिए आप जा रहे हो, तो आपकी शिकायत हो सकती है, इस वजह से बेशक बिल्कुल भी ना जाएं। और यदि आप जाते हैं तो जाने वाले को पकड़ करके यदि रखा जाए, अगर आप किसी को गिरफ्तार कर रहे हैं, पुलिस अगर आपको गिरफ्तार कर रही है, परेशान कर रही है, या कोई ग्रुप के लोग परेशान कर रहे हैं, आप उनका वीडियो बनाएं, फोटोग्राफ निकालें और उसके साथ साथ अगर आप ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग अगर कर सकते हैं तो उन्हीं के सीनियर को शिकायत आप कर दें। इसके पहले भी एक वीडियो में मैंने बताया, जिससे उनकी नौकरी भी जा सकती है, साथ ही साथ डिपार्टमेंट इंक्वायरी भी हो सकती है, सस्पेंशन टर्मिनेशन की बात तक आ सकती है। तो बेशक ऐसा करना गैरकानूनी है अगर कोई भी व्यक्ति unmarried कपल को परेशान करता है तो। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर दीजिएगा आप। ऑनलाइन Legal Advice आपका चैनल है, कानून की जो जानकारी है इस चैनल के माध्यम से लगातार आपको मिलती है, आप तक पहुंचती रहेगी। आपने शुरुआत अशोक पांडे के साथ में की थी। अगर किसी जानकारी के लिए अगर बात करना चाहें, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से डायरेक्ट अपॉइंटमेंट बुक करके भी कर सकते हैं आप बात। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ और सुरक्षित।